दोस्तों नमस्कार आदाव सक्स्रियकाल निउस क्लिक के कारिकरम आज की बात में आपका स्वाज़त है दोस्तों लॉक्डाउन के दर्मियान हम लोग लगाता है बात करते रहे अब अनलाक लॉक्डाउन के बात अनलाक स्वधेशी वगरा हिंदी, हिंदुस्तान वगरा की बात करने वाली सरकार ने नाम भी खोब रखे है लॉक्डाउन उसके बाद अनलाक लॉन ये फेज है तो अनलाक लॉन के बाद हम चुकि पहली बार आपसे मुखातिब हैं हम रूब रूब एक दुसरे से तो हम आज जरूर बताएंगे कि लॉक्डाउन के बाद ये अनलाक लॉन जो आया है इसके दर्म्यान क्या क्या हुआ है और क्या होने जा रहा है दोस्तो सच यह है कि भारत सरकार ने जिस कारणों से जो रणनी थी अख्तियार की थी जो सोच बनाई थी जो समझ बनाई थी वो चारों खाने चित हो चुकी है और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ ये सरकार के सारे top strategist, सारे उसके top official, सब आप अकेले में उनसे बात कीजिए, जिसको पत्रकारिता की भाशा में हम लोग off the record बात कहते हैं, तो वो सारे लोग कहते हैं एक तो कुछ ओड़ कर, जितने top level के उच्छाधिकारी हैं, वो जो briefing के बाद जब मिलते हैं, तो पत्रकारो से सच बोलने में ज़्यादा कोताही नहीं करते हैं, हाँ, जो reporters हैं टेलिविजन के वो बताते हैं, कि एक दो लोग कोताही करते हैं, संकोच करते हैं, हो सकता है, उनका ज़्यादा emotional attachment हो, कुछ चीजों से, तो दस्तों ये जो lockdown की स्थिती है, वो जब 24 मार्च को हमारी 21 दिन जो आगे के हैं, इन 21 दिनों में हमें इसे हर हावत में रोपना है, coronavirus के फैलाव को, क्योंकि ये नहीं रुका तो देश 21 साल पीछे चला जाएगा, ये बात कही थी उन्होंने, और साथ में ये भी कहा था, कि ये बहुत खतानाक virus है, ये जंगल में आग की तरह फैलता है, और जान है तो जहान है, ये बातें प्रदायन मंत्री जी ने कही थी, और माननी प्रदायन मंत्री की इन बातों को भी अगर आप देखिए, तो मतलब साफ है कि आज lockdown की विफलता पर सरकार पूरी तरह अंदर से, अपने अंदर से सामत है, कि ये lockdown फेल कर चुका है, क्यो से उपर मौते हो रही हैं, और बहुत सारे लोगों का कहना है, एक्सपर्स का भी, कि ये तो पूरी तरह जो रिकार्डेड जो डेटा है, उनके अलाबा भी बहुत सारी चीजें हैं, जिसको की अभी डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता है, लेकिन यह हो सकता है कि तो अगर कोविट था, नहीं था, वगेरा वगेरा, हम उस पास में नहीं जाएंगे, लेकिन बात पकी है कि जब अनलाक वन का एलान हुआ है, तब सारी की सारी चीजें खोली जा रही हैं, इस दर्म्यान, जो हालात इतने अगर खराब हैं, कम्यूनिटी इस्प्रेट की बा हमने देखा कि तिन एक दिन पहले कि देश के टॉप पब्लिक हेल्थ ऑफिसियल्स, जिसमें कि देश के टॉप डॉप डॉक्टर्स हैं और संकर्मन रोग विशेशक हैं, उन्होंने भी पछीष तारीक को अभी प्रदानमंत्री जी को एक चिठी भेजी थी, और उसमें मज पूरा का पूरा जो कोरुप बो0 से जो जिस तरह से हमारी सरकार ने फाइट किया है, अपने जन्ग एलान जो किया था, उसको जिस तरह एक्सक्यूट किया है, वो traditional failure रहा है और lockdown को disastrous तक का जा रहा है कि ये पूरी तरह disastrous था, उसलों को इसलों को इसलों को इसलों को officials का, experts का, कि उसकी वज़ाई यह है कि भारत सरकार ने experts से बात नहीं करी, उन्होंने न जाने किस तरह के लोगों, किस तरह के सलाकारों से उन्होंने सलाली और execution किया, उन रणनीतियों का, जिन रणनीतियों की विफलता पहले से तैशुदा थी, और दुनिया के जिन देशों म में ये लगभत तै हो चुका है, और कोई इस पर संदेह नहीं रहा गया है, कि lockdown भारत में पूरी तरह विपल रहा है, कोरना से भारत सरकार की जो जंग की बात थी, जिसके लिए लोग ताली थाली बजा रहे थे, कईोंने थाली तोड़ दी थी, कईोंने डांस किया था, कई अच्छी अच्छी तस्वीरें खीचवाई थी, उनको सोसिल मेडिया पर डिस्पले उसका किया था, तो अब वो सब कुछ जो है, आप समझ लीजिए कि उसका कोई मतलब नहीं रहा गया है, सब वो इतिहास में दर्ज हो गया है, विफलताओं के इतिहास में, तो आज की जो कहानी है, वो असल कहानी यही है कि अब इस विफलता को छुपाने के लिए हमारी सरकार, अपनी नाकामी को छुपाने के लिए हमारी सरकार, अब उसका जो आपरेशन है, वो जारी है, और ये जो उसका आपरेशन, ये जो उसका अव्यान है, वो कई बहुस्तरी है, बहुस् ब्रीफिंग ही बंद हो जाती है अपने देश के टॉप जो अधिकारी है रायनायतिक अधिकारियों की बात में कर रहा हूं वो तो कभी प्रेस से बात करते नहीं है जैसे दुनिया भर के प्रदानमंत्री दुनिया भर के राश्टपती दुनिया भर के तमाम लोग हमेशा बा नहीं की, खासकर ब्रीफिंग कभी नहीं की, प्रेस के साथ, मीडिया के साथ, वो सिर्फ राष्टी संदेश देने आते थे, इस 20 में संदेश भी उनके कम हुए हैं, हाला कि उन्होंने चिठी लिखी है, और रेडियो पर उन्होंने अपना प्रोग्राम पेश किया है, लेकिन हमारे काने का मतलब कि आज की तारीख में अब मौझूदा सरकार के सामने सबसे बड़ा एजेंडा है कि कैसे अपनी नाकामी को जो बिलकुल जगजा ही रहे, जिसको सारे एक्सपर्ट समझ रहे हैं दुनिया के, और भारत के भी बिरोक्रेट्स जानते हैं, पढ़े लिखे चाहे वाटसाप इनुस्टी के जंजाल से, टेलीविजनों पर जो खबर आती है, उसके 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 पूरे बवंडर के बीच में फंसे रहें और वो ये नो जान सकें कि उनकी सरकार ने जो ताली ठाली और तमाम चीज़ें बजवाई थी, मुंबती जलवाई थी, बिजली से किया, मज़़ूरों को जिस तरह तबाह किया गया, उसका डिसास्क्रस्क विनाशकारी नतीजा निकला, अब लोगों का ये जुद बात है कि लोग ये न जान सकें, एक्सपर्स को जानने दो, पड़े लिखे लोगों को जानने दो, समझदारों को जानने दो, लेकिन जो असल लोग हैं, जो वोट में सबसे अधीक, लोग संत्र में, एलेक्शन में, जिनका सबसे अधीक बड़ा हिस्सा है, और जो टेलिविजन देखकर अपना दिमाग मनाते हैं, जो वाट्सप इन्रस्टी से अपनी रायरीतिक चेतना का रिमान करते हैं, उन लोगों तक सच न बंध हैं, तो मेरा यह मानना है कि इस आपरेशन में सब कुछ खोल दिया गया है, अनलाक मन में बाजार खुल गए, शैलून भी खुल गए, आठ जून से तो बहुत सारी चीज़ें खुल जाएगी, आठ जून, सब कुछ आलमोस सब कुछ खुल जाएगा, केवल इंटरने केजी से बढ़ रहा है, भारत, अब देखे, कई स्टेट्स ने तो टेस्टिंग बीतनी कम कर दी है, कल्पला कीजिए कि बिहार जैसे स्टेट की बात, वहां तो दस लाक लोगों में, साथ-ाट-सो लोगों की बमुश्किल टेस्टिंग हो रही है, तो अब ऐसे दोर में, ज इसमें 3-4 लाग करोड अगर प्रावधान किया गया होता, सिर्फ और सिर्फ हेल्थ सेवाओं के विस्तार में, तो भी कुछ काम आ जाता, वो भी ठीक से नहीं हो पाया, तो दोस्तों अब जो असल कहानी है, कि बाजार खोला जा रहा है, सारा संसार खोला जा रहा है, अपन जाने कि जाने कि लोगों की हाल के लागडाउन के दौरान भी गिरफतारियां भी गुई आए, आविन गुजरात तक में, पटेल एक न्यूज वेब साइट के संपादक है, उनकी गिरफतारी हो गई, कश्मीर में कई लोगों पर वहाँ एफायार दर्ज हो गए, दिल्ली में एफायार दर्ज हो गए, उत्तर प्रदेश में हो गए, तो बहुत सारे चीजें चल रही हैं, और आप जानते हैं कि बह कुछ ओपिन किया जा रहा है, लेकिन डेमोकरसी को बंद रखा जा रहा है, इसका मतलब यही है कि लोगों के बीच में कारिकरताओं को नो जाने दिया जाए, और दुर्भागी ये अपने देश का है कि बड़ा हिस्सा अपोजीशन का, बड़ा हिस्सा क्या इंटाइर अप अपोजीशन की बात में कर सकता हूँ, कि वो बिलकुल खामोश है, आप अगर अमेरिका की तुलना कीजिए, आप योरोप के दूसरे मुलकों की तुलना कीजिए, तो अपने हाँ अपोजीशन सचमुच लॉक्डाउन में लॉक्ट है, और उसको जैस बात का है कि अगर जे अगर प्रदेश, आमिन आप कल्पना कीजिए कि देश की सबसे बड़ी अपोजीशन पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका नाम है अजयक कुमार लल्लू, ये कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनको गिरफतार किया गया, उन पर 420 से लेकर तमाम मामले ठोंक दिये गए, उत्ते प्रदेश सरकार द्वारा, और वो कैसे, वो बसों का मामला था मजदूरों को ले जाने के लिए, जिसको लेकर इतना विबाद हुआ था, उसमें उनको जेल में डाल दिया गया, अभी तक और यहा नहीं हुए हैं, जमानत अभी तक उनको नहीं मि बिल्कुल दुर्भावना से प्रेरित और प्रिजुडिस के साथ, तो आम आदमी अगर गिरफ्तार कर दिया जाता है अन्याय का विरोध करने पर उसकी इहानत क्या होगी, दोस्तों उत्तरा खंड की कहानी मैं बता कर अपनी बात देरे देरे कंक्लूट करूँगा, और फि है रहे थे कि हमने इतने कड़े कानून बनाए हैं कि कोई भी जो आपदा प्रबंदन कानून का या किसी भी अन्य कानूनों का कोरुणा के दौर में, लॉक्डाउन के दौर में और हिलना उसकी करेगा, तो उसको हम आठ तीन सो सत्तर यानि अटेंप्टो मर्डर इस तरह की केसे में भी डाल सकते हैं और सच्चमुच उन्हों ने किया, उत्तर काशी में दो लड़कों को जो बाहर से आये थे और बाइचांस एक उसमें संक्रमित था, ये क्या दो, और उन पर 307 अटेंप्टो मर्डर लगा दिया गया ये केस, और भी कई केसे उन पर लगा दी गई और उनको फिर अस्पताल बेजा गया, यानि हिरासत में अस्पताल बेजा गया, और मजे की बाती है कि जिस उत्तराखंड की में बात कर रहा हूं, उत्तराखंड में आपदा प्रबंदन जो अधिनियम है 2005 की, उसकी धारा 51 से लेकर 60 तक्रा कड़ाई से पालन हो रहा है, औ और उसमें क्या-क्या बाते हैं, कि अगर सेवा कर्मी के काम में कोई बाधा पहुचायागा तो धारा एक क्याउन, बावन में है कि मिथ्या दावा अगर कोई करेगा जोटा दावा तो जोटी कोई छेताव नहीं देगा तो उस सब को गिरफ्तार करके और जेल में डाल दिय जाएगा और उसमें सजा का प्रावदान है, तो मेरा यह कहना है दोस्तों कि क्रिमिनलाइज करना इस पूरे कारिकाल में, इस पूरे दौर में कोरोना के ये सब चीजें उसी तरफ मुखातिव हैं, जो डेमक्रसी को लॉक करती हैं, पाजार को अनलॉक करती हैं, अपनी वि फलता हैं, चुप नहीं सकती हैं, लेकिन लोगों के दिमागों में, अगर आभी जाएगा तो क्या फरक पढ़ेगा, और अगर पढ़े लिखे लोग आम जंता तक नहीं पूंचते हैं, तो फिर क्या फरक पढ़ने वाला हैं, तो असल कहानी आज की दोस्तों यही है, अपन महामारी से जूझना असंभव है दोस्तों क्योंकि किसी भी देश में अगर महामारी से बहतर धंग से निपटने की कोशिश होई है तो तभी होई है जब सूचना, समझदारी, सेवा, क्वाडिनेशन और चिकित्सा यानि दवा दरुका बहतर प्रबंधर हो और यह तभी संभ जब सरकार, अपोजीशन और जन्ता तीनों में क्वाडिनेशन हो तीनों में एक बहतर महौल हो कंपेशन की बात की जाती है, करूना की बात की जाती है, आपको याद होगा एक बाचन में कहा गया था माणी प्रदान मत्री द्वारा लेकिन अपने ही नागरिकों के साथ जिस प्रूर्टा प्रून बे ओहर किया जा रहा है, वो क्या बताता है, वो ही बताता है कि अपने देश में सब कुछ अनलाक रहेगा लेकिन डिमोक्रिसी रॉक रहेगी ये एक खतरनाक मंजर है मुझे रखता है कि देश को इससे कैसे देश बचे ये सोचने की बात है नमशकार आदाव सत्रियका